सुमेद मुदगलकर और मलिका सिंग ने रादा क्रश्न के तौर पर लोगों के दिलों में अपनी एक खास जगे बनाई है पांस सालों से दोनों साथ में काम करते आए हैं यहां तक की इंस्टाक्राम पर भी वो एक दूसरे के साथ मस्ती करते देखी जाते हैं और एक दूसरे की पोश्ट पर रियक्ट करने से लेकर स्टोरी लगाने तक का यह रिस्ता लोगों को बहुत खास लगता है और जब इस रिस्ते की गहराई जानने के लिए सुमेद मुदगलकर और मलिका सिंग से सवाल किये जाते हैं तो वो इस पर किसी भी तरह का कोई रियक्शन नहीं देते हैं और चुपी साज लेते हैं और जब सुमेद मुदगलकर से पूछा गया कि दोनों के बीच क्या चल रहा है क्या वे दोनों एक दूसरे को डेट कर रहे हैं तब सुमेद मुदगलकर ने कहा कि वो और मलिका सिंग केवल अच्छे दोस्त हैं और जब सुमेद से पूछा गया कि क्या वो पहले भी मलिका को डेट कर रहे थे तो सुमेद ने कहा कि ना ही वो पहले डेट कर रहे थे और ना ही अभी उन्होंने मल्लिका के साथ हमेशा एक अच्छा रिस्ता शेयर किया है और आगे भी करते रहेंगे सुमेद ने आगे कहा कि मल्लिका एक बहुत ही अच्छी इंसान है और ऐसे में लोगों को लग सकता है कि वे खास तरह के रिलेशन्शिप में है तो वे बता दें कि वे हमेशा से ही इस पर खुल कर सामने अपने विचार रखते आए हैं और वो फिलहाल सिंगल हैं और वो अपनी परशनल लाइफ को प्राइवेट रखने में ही भरोसा रखते हैं वहीं रादा क्रशन टीवी शो को भारती टेलिविजन के बहतिरीन एतिहासिक सो में से एक माना जाता है शो में क्रशन का रोल निभाने वाले सुमेद मुद्गलकर की पसनेल्टी काफी अट्रेक्टिव है उनकी हरी आखें और गुंगरालू बाल उनके लुप को और भी बहतिरीन बनाते हैं और एक्टर सुमेद मुद्गलकर को इस्टार भारत पर सरारती और चंचल क्रशन का रोल निभाने के बाद लोगों का खूप प्यार मिला है